आज हम बात करने वाले हैं नियंत्रण की सीमाओं के बारे में। अब तक दोस्तों हमने जाना है कि नियंत्रण क्या होता है और इसका क्या महत्व है। आज हम जानने वाले हैं कि इसकी क्या क्या लिमिटेशंस है, क्योंकि दोस्तों कोई भी चीज़ हो, कोई भी काम ले लो आप, कुछ उसके पॉजिटिव्स होंगे तो कुछ नेगेटिव्स भी ज़रूर होंगे। तो इन्हीं कुछ लिमिटेशंस के बारे में या नेगेटिव्स के बारे में आज दोस्तों हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अब आप हमारे Instagram या Facebook पेज से भी जुड़ सकते हैं। तो बात की जाए यदि इसकी सीमाओं की दोस्तों, तो हम कुल 4 सीमाएं इसकी देख सकते हैं। कौन कौन सी, पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ, फिर इसको एक एक करके डिटेल में जान लेंगे। जैसे दोस्तों इसकी पहली सीमा हम बता सकते हैं कि परिमाणात्मक मानकों को निर्धारित करने में कठिनाई। परिमाणात्मक मानक को निर्धारित करने में कठिनाई, ये क्या होता है क्या नहीं होता है, इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। इसके अलावा दोस्तों इसका दूसरा जो महत्व है वो है बाहरी घटकों पर अल्प नियंत्रण, मतलब जो बाहर के घटक होते हैं उन पर अल्प मतलब कम नियंत्रण, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों तीसरा है कर्मचारियों का प्रतिरोध, ठीक है। और दोस्तों इसका चौथा और लास्ट जो सीमा है या लिमिटेशन है वो है कि यह एक महंगी प्रक्रिया है, ठीक है। तो दोस्तों ये इसकी 4 सीमाएं हैं। आइए दोस्तों इनको एक एक करके जान लेते हैं। तो दोस्तों मैंने पहला बताया कि परिमाणात्मक मानकों को निर्धारित करने में कठिनाई। पहली बात तो परिमाणात्मक क्या होता है, परिमाणात्मक होता है क्वांटिटी। यहाँ पर इसके कहने का मतलब ये है कि कोई भी ऐसी चीज़ जिसे हम मात्रा के रूप में शो कर सकें वह परिमाणात्मक होगा, ठीक है। क्वांटिटी के रूप में हम किसी चीज़ को शो कर सकते हैं ना, तो वो चीज़ परिमाणात्मक होती है। अब जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूँ। जैसे दोस्तों हमारा टारगेट है कि 2 लाख यूनिटों की सेल करना, तो यहाँ पर 2 लाख क्या है, 2 लाख एक मात्रा है, एक क्वांटिटी है, तो हम इसको शो कर पा रहे हैं, ठीक है। परिमाणात्मक है ये स्टैंडर्ड है, ठीक है, ये एक स्टैंडर्ड है। कैसा स्टैंडर्ड है, जिसे हम मात्रा के रूप में शो कर पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे स्टैंडर्ड्स भी होते हैं कंपनी में जिन्हें हम इस रूप में शो नहीं कर पाते, जो कि कमजोरी है नियंत्रण की, जो कि कमजोरी है नियंत्रण की। एक्चुअल में दोस्तों जो control सिस्टम होता है ना, उसका महत्व दोस्तों वहां पर ज़्यादा है जहां पर हम स्टैंडर्ड्स को क्वांटिटी में सेट कर सकें, जहां पर हम स्टैंडर्ड्स को क्वांटिटी में सेट कर सकें। जैसे मैंने एग्जांपल बताया अभी सेल्स का, 2 लाख यूनिट सेल्स की, तो हमने इसको क्वांटिटी में सेट कर दिया है ना, जो हमें सेल्स करनी है हमारे टारगेट को। लेकिन दोस्तों आप एक बात बताइए, क्या आप ह्यूमन बिहेवियर मतलब मानव व्यवहार या फिर उसकी कुशलता का लेवल, जॉब सेटिस्फिकेशन, उसका बिलीफ या फिर आत्मविश्वास, इसको क्या आप क्वांटिटी में शो कर सकते हैं क्या कि उसमें 1 किलो आत्मविश्वास है, उसका मानव व्यवहार 5 किलो है, कुशलता का लेवल 5 है, जॉब की संतुष्टि 10 है, ऐसा थोड़ी है। ये चीज़ें दोस्तों ऐसी है कि जिन्हें हम मात्रा के रूप में शो नहीं कर सकते। ये क्या होते हैं, ये गुणात्मक मानक होते हैं। ये गुणात्मक मानक, क्योंकि ये गुण के बारे में बता रहे हैं भाई, मानव व्यवहार कैसा है, अच्छा है या बुरा है, आत्मविश्वास ज़्यादा है कि कम है, ये क्या होते हैं, ये गुण होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इन चीज़ों को क्वांटिटी के रूप में शो करने में प्रॉब्लम आती है। यही क्या है, control की या नियंत्रण की एक सीमा है। इसीलिए कहा गया है कि परिमाणात्मक मानकों को निर्धारित करने में कठिनाई, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसका जो दूसरा जो इसका सीमा है या लिमिटेशंस है वो है दोस्तों बाहरी घटकों पर अल्प नियंत्रण। इसमें तो सीधी सी बात है दोस्तों कि आप अंदर की चीज़ों को तो control कर लोगे, मतलब आप एम्प्लॉय को control कर सकते हैं, आप अपनी पॉलिसीज़ को control कर सकते हैं, ठीक है, आप अपने प्रोडक्शन को control कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट की क्या पॉलिसीज़ हैं, टेक्निकल चेंज कितने आ रहे हैं बाहर, फैशन में चेंज क्या हो रहा है, कंपटीशन बढ़ रहा है या बढ़ रहा है तो किस तरह का कंपटीशन बढ़ रहा है, कॉम्पिटिटर की संख्या कितनी क्या है बढ़ रही है, उनकी पॉलिसी में चेंजेस आ रहा है, ये सब चीज़ें आप control नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो बाहरी घटक यही होते हैं और इन पर अल्प नियंत्रण होता है, इसकी ये भी एक सीमा है। control में आप अंदर की चीज़ें तो control करोगे ना, बाहर थोड़ी control कर सकते हो, तो ये इसकी एक सीमा है। इसके अलावा दोस्तों इसका तीसरा जो कमी है वो है दोस्तों कर्मचारियों का प्रतिरोध। सीधी सी बात है दोस्तों, कर्मचारी जो होते हैं वो हमेशा कड़े नियम कायदों या नियंत्रण का विरोध करते हैं, या आपने देखा भी होगा, आपने सुना भी होगा, कोई भी कर्मचारी ऐसा नहीं चाहता कि हमारे लिए भैया कड़े नियम कायदे बनाए जाएं, ठीक है। उनको क्या लगता है, अगर कड़े नियम होते तो उनको ये लगता है कि उनकी आज़ादी छिन रही है यार। अब कड़े नियम कायदे क्या हो सकते हैं, जैसे दोस्तों ये नियम बनाया जा सकता है कि आप कार्य करने के दौरान, मतलब वर्किंग हॉर्स में आप फ़ोन यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। काम करने के दौरान आप अपना फ़ोन यूज़ नहीं कर सकते, फ़ोन आपको जमा करा के जाना पड़ेगा। जैसा कई कंपनियों में रूल भी है ये, ठीक है, बड़ी बड़ी कंपनियां में तो अक्सर ये रूल है ही, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों कैमरे लगाना, जहां काम कर रहे हैं वहां पर कैमरे लगाना, ये भी एक नियम है, इसका भी विरोध करते हैं। उनको ये लगता है कि इससे उनकी आज़ादी छिन रही है, तो वो सीधी सी बात है कि प्रतिरोध करते ही हैं। ज़्यादा control होगा तो वो उसका विरोध करते हैं, प्रतिरोध करते हैं, तो ये भी इसकी control की एक सीमा है। इसके अलावा दोस्तों इसकी लास्ट सीमा ये है कि यह एक महंगी प्रोसेस है। महंगी प्रोसेस इसलिए है क्योंकि दोस्तों देखो, छोटी कंपनियों के लिए तो ये महंगा ही है, बड़ी कंपनियां, क्योंकि दोस्तों आप एक ऐसे बंदे को अपॉइंट कर रहे हो जो केवल सारी चीज़ें control करेगा, मतलब controlling मैनेजर को आपको अपॉइंट करना पड़ेगा, तो उसको कितना आप पैसा दोगे, ठीक है, पैसा दोगे, एफर्ट लगाने पड़ेंगे, टाइम कंज्यूम होगा, ठीक है। तो बड़ी कंपनियों में तो ये चल सकता है, लेकिन जो छोटे व्यापारी हैं, छोटे उद्यमी हैं, ठीक है, वो कहाँ से इतना पैसा दे देंगे। तो सीधी सी बात है, इसमें दोस्तों क्या करना चाहिए, इसमें दोस्तों ये देखना चाहिए कि ये जो controlling प्रोसेस करने से पूरी कॉस्ट कितनी आ रही है और उससे अपने को फ़ायदा कितना हो रहा है। अगर फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है, ये control करने से फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है, तो ये आप प्रक्रिया अपना सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर फ़ायदा कम हो रहा है ना और कॉस्ट ज़्यादा आ रही है, तो फिर controlling प्रोसेस अपनाने का कोई मतलब नहीं है। तो दोस्तों इसलिए क्या है, ये भी एक इसकी लिमिटेशन है कि एक महंगी प्रक्रिया है। तो दोस्तों ये थी इसकी कुछ सीमाएं, ठीक है। लेकिन फिर भी ऐसा हम कह सकते हैं कि हालांकि इसकी कुछ सीमाएं हैं, लेकिन दोस्तों एक कंपनी में कुछ हद तक तो नियंत्रण जरूरी है ही है, हर जगह है। जैसे मैंने आपको स्कूल का एग्जाम्पल बताया था लास्ट वीडियो में कि स्कूल का प्रिंसिपल अगर ध्यान नहीं देगा तो दोस्तों स्कूल ठीक ढंग से नहीं चल पाएगी। तो कहने का मतलब दोस्तों इतना सा ही है कि कड़े नियम नहीं लगाए जाए और उन नियमों में दोस्तों थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी हो तो दोस्तों ठीक रहता है, एम्प्लॉय के लिए भी ठीक रहेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि कोई रूल्स ही नहीं है, कोई रेगुलेशन ही नहीं है, कोई control ही नहीं है, ऐसा भी नहीं है। कुछ नियम कायदे ज़रूरी हैं, कुछ control ज़रूरी भी है, तभी जो है कंपनी ठीक ढंग से चल सकती है। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।